अब देखिए, अब एक नए पॉइंट की ओर बढ़ रहे हैं। हमने देख लिया कि कार्पस्कुलर थ्योरी क्या है, उसके ड्रॉबैक क्या थे, वो क्यों अनसक्सेस हो गई। तो यहाँ तक आपके कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर है। अब हम यहाँ देखते हैं कि इसके अनसक्सेस होने के बाद किसने वर्क किया। तो क्रिश्चियन हाइगेंस नाम के जो एक फिजिसिस्ट थे, उन्होंने अपनी थ्योरी डेवलप की और उन्होंने क्या किया, वो जो ड्रॉबैक्स थे उनको रिकवर करने का काफ़ी मतलब प्रयत्न किया और अपनी एक थ्योरी डेवलप की जिसको हम Huygens Wave Theory कहते हैं। यहाँ पर वेव पहली बार वर्ड यूज होगा डियर। हम लोग यहाँ जानते हैं सभी कि अभी हम light ray light ray use कर रहे थे, लेकिन आप यहाँ पे वेव के फॉर्म में हम लाइट को बोलेंगे क्योंकि लाइट वेव और रे में काफ़ी अंतर हो जाता है। देखिए इनके बाद में हम पहले इंट्रोडक्शन, तो मैं जैसे आपको कहा कि कोई भी थ्योरी आप जब देंगे अपने एग्जाम में इस बात को जरूर ध्यान दें, कोई भी प्रिंसिपल थ्योरी को आप लिखते हैं तो उसका इंट्रोडक्शन जरूर दिया करें, क्योंकि वो एक अच्छा पार्ट होता है जिससे क्वेश्चन के ऊपर पूरा अपने क्वेश्चन की एक अच्छी जो इम्पैक्ट पूरे आंसर पे आ जाती है। ध्यान देने की बात यह है। In seventy sixteen seventy eight Dutch scientist Christopher Huygens, देखिए डच साइंटिस्ट थे और 1678 में इन्होंने डेवलप की एक वेव थ्योरी लाइट के लिए, और उसी को, और वो किस बेस पर डिपेंड कर रही थी, वो मैकेनिकल वेव्स पर डिपेंड कर रही थी। मैकेनिकल वेव्स कौन सी होती है जो वर्क करती हैं। Following are the assumption of this theory, और इस थ्योरी के एजम्पशंस क्या क्या थे। देखिए पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि इन्होंने पहला पॉइंट जो बताया था बहुत ही अच्छा स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, अपन पढ़ के देखते हैं। The light travels in form of waves through the imaging imaginary medium. तो इमेजिनरी मीडियम से ट्रेवल करता है। देखिए कहाँ से, ये देखिए मतलब कोई सोर्स है। न्यूटन साहब ने बताया था कि कार्पसल्स निकलते हैं, लेकिन यहाँ इन्होंने बताया कि लाइट जो होता है सोर्स से वेव के फॉर्म में ट्रेवल करता है। The whole universe with all matters and space filled with luminiferous medium called ether. हाँ ये बात है, देखें पहला पॉइंट तो हमको समझ में आया कि जब कोई सोर्स अपना लाइट एमिट करता है तो वो वेव फॉर्म में एमिट होता है, पहली चीज़ तो ये। और ये वेव जो होती है सब मैकेनिकल वेव्स होती है, मतलब यहाँ बात ध्यान देना, आगे हमको पढ़ने को मिलेगा कि मैकेनिकल वेव्स किस तरह से वर्क करते हैं। अब यहाँ पे एक बात बताई गई कि जैसे आप हमने हम कंपेयर करेंगे कार्पस्कुलर थ्योरी के साथ, तो कार्पस्कुलर थ्योरी कह रही थी कि मीडियम थे और दो जनरल मीडियम की बात हो रही थी, रेयर और डेंसर मीडियम, ऑब्वियसली मीडियम वही रहेंगे, लेकिन यहाँ बात यह आ रही है कि जो मीडियम है वो एक नया नाम के साथ यहाँ पे जाना जाएगा, उस मीडियम का नाम बता दिया है ईथर। अब उस ईथर मीडियम को यूनिवर्सल मीडियम मान लिया गया है, पूरे यूनिवर्स में जो मीडियम है वो ईथर नाम दे दिया गया है। तो उस ईथर में लाइट वेव्स ट्रेवल करती हैं और आगे सारी हैपनिंग उसकी होती है, तो ये इन्होंने नाम दिया ईथर। आप नाम को याद रखिएगा ईथर, ये केमिस्ट्री का भी वर्ड है ईथर, जो एक केमिकल सब्सटेंस होता है, लेकिन वो ईथर नहीं है। यहाँ पे नाम ईथर एक यूनिवर्सल मीडियम को दिया है, ये एक इमेजनरी मीडियम है, ये ओरिजिनल मीडियम नहीं है कि कहीं दिखा है हमको या किसी को दिखा है, ये पूरी तरह से इमेजनरी है। उन्होंने इमेजिन किया था, उसका नाम रखा था ईथर।
अब क्या the light waves propagates in all direction with high speed three into ten raised to power eight metre per second. देखिए यहाँ सबसे पहली बार वेलोसिटी की बात की गई। कार्पस्कुलर थ्योरी में कहीं भी वेलोसिटी की बात नहीं हो रही थी और वहाँ कोई मैथमेटिकल पॉइंट नहीं था, लेकिन यहाँ पहली बार इस बात को बताया गया कि जो वेव्स होती है वो अपने ईथर मीडियम में ही ट्रेवल करते हुए किस स्पीड से निकलती है, किस वेलोसिटी के साथ निकलती है, वो three into ten raised to power eight metre per second की वेलोसिटी से, यानी हम सामान्य बात करें तो तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड की वेलोसिटी से निकलती है वो लाइट। इसीलिए सन से लाइट हमारे पास कुछ ही मिनटों में आ जाता है। इतनी लंबी ट्रेवलिंग, पंद्रह करोड़ किलोमीटर डिस्टेंस कुछ ही मिनटों में तय करके वो हम तक पहुंच जाता है, क्योंकि इतनी वेलोसिटी है three lakh kilometre per second. The light waves were suppose longitudinal but later on transverse. पहले यह माना गया था कि लाइट वेव्स होती है लॉन्जिट्यूडनल, जिसमें मीडियम पार्टिकल्स पाथ के पैरेलल जाते हैं, लेकिन बाद में पता लगा कि यह ट्रांसवर्स है, यानी परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जाते हैं। ये बात भी ध्यान रखने की है। ये वाला पॉइंट तो काफ़ी स्ट्रांग है, इसको आप पढ़िएगा और ध्यान से देखिएगा और इसको लिखने की बराबर कोशिश कीजिए। जितनी बार लिख के देखोगे उतना परफेक्शन आपके अंदर आता जाएगा, क्योंकि अभी थ्योरेटिकल पार्ट, थ्योरेटिकल पार्ट अपन पूरा कर लेंगे ना तो डेरिवेशन पार्ट इजीली आगे बढ़ जाएगा। The sensation of different colours because of different frequencies, अलग अलग फ्रिक्वेंसी होने के कारण हमें कलर का सेंसेशन अलग अलग होता है। ये साइज के कारण नहीं होता है, या कार्पस्कुलर या वेव के साइज पे डिपेंड नहीं कर रहा है, ये उनकी फ्रीक्वेंसीज पे और वेव लेंथ फैक्टर पे भी डिपेंड कर रहा है। This theory help to understand interference, diffraction and polarization. हाँ, ये पॉइंट अपन थोड़ा सा देख लें कि वहाँ कार्पस्कुलर थ्योरी में, कार्पस्कुलर थ्योरी के अंदर क्या हुआ, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट और रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट को समझा सकी थी वो, लेकिन इस थ्योरी ने क्या करा, reflection of light, refraction of light, diffraction of light और interference of light and polarization of light, इन सब को समझा दिया। तो कहीं ना कहीं ज़्यादा पॉइंट्स को समझाने में कामयाब रही, इसलिए इस थ्योरी को काफ़ी अच्छा माना गया था। तो ये सारे पॉइंट्स जो है ये Huygens Wave Theory को साथ में लेकर चलते हैं और इसको आप अच्छे से याद कर ले तो ये दो बड़े क्वेश्चन हमारे पास हो जाते हैं। सो हाइगन्स की वेव थ्योरी के बाद अब हम लोग देखने वाले हैं failure of Huygens wave theory की। ये थ्योरी फेल क्यों हो गई, इतने बढ़िया पॉइंट्स से फिर ये क्यों फेल हुई। मैं आपको तीन बेसिक रीजन बताता हूँ जो सबसे इंपॉर्टेंट है इसके फेल होने में। एक तो हाइगन्स ने बताया था कि एक मीडियम जो है ईथर है जो ओमनी प्रेजेंट है, सब तरफ प्रेजेंट है वो, और वो जो था उसको वो प्रूव नहीं कर पाया कि ऐसा मीडियम कोई होता है। एक तो मेन रीजन ये रहा। दूसरा ये रहा कि लाइट वेव्स जो होती है उन्होंने बताई थी लॉन्जिट्यूडनल है, लेकिन बाद में स्टडी के बाद ये क्या हो गया, प्रूव हो गया था कि वो ट्रांसवर्स होती है। तीसरी बात ये होती है एक जो इंपॉर्टेंट पॉइंट कि स्पीड ऑफ लाइट जो होता है वो डेंसर मीडियम में ज़्यादा और रेयरर मीडियम में कम होता है, जबकि रिजल्ट थे ठीक उल्टे। तो इन सारी बातों को हम पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर पॉइंट पे, इस failure of Huygens wave theory में। तो देखिए क्या क्यों फेल हुआ था। देखिए Huygens propose the existence of hypothetical medium ether.
एक काल्पनिक माध्यम उन्होंने देखा था, उसको नाम दिया था ईथर, जो हमने पहले पढ़ लिया। And its existence can not be proved, लेकिन उसका एग्जिस्टेंस है ये वो प्रूव नहीं कर पाए कि किस तरह से है, क्योंकि क्या है देखिए फिजिक्स में हमें वो बताना पड़ता है कि जो चीज़ है उसको प्रूव करके बताना पड़ती है कि हाँ ये एग्जिस्ट करती है, लेकिन वो ईथर का एग्जिस्टेंस बता नहीं पाए और ये बात उसके लिए निगेटिव हो गई और वो पॉइंट बन गया उसके फेलियर के लिए। Second one, according to this theory speed of light is greater than denser medium than the rarer medium, कि जो स्पीड ऑफ लाइट है वो डेंसर मीडियम में कहीं ज़्यादा होती है और रेयरर मीडियम में क्या होती है, कम होती है। तो ये बात जो है प्रैक्टिकली बाद में पूरी तरह से गलत साबित हुई, क्योंकि रेयरर मीडियम में जो लाइट की वेलोसिटी होती है वो कहीं ज़्यादा होती है और डेंसर मीडियम में थोड़ी कम होती है। तो ये पॉइंट भी उसके लिए एक निगेटिव बन गया। और तीसरा जो according to Huygens light theory, तो लॉन्जिट्यूडनल लाइट जो होती है वो लॉन्जिट्यूडनल वेव के फॉर्म में होती है उनके हिसाब से, लेकिन असल में ये किस फॉर्म में होती है, ट्रांसवर्स वेव के फॉर्म में होती है। तो ये तीन पॉइंट्स वो थे जिनको हम सीधे याद भी कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल भी है। ये तीन वो पॉइंट थे जिन्होंने हाइगेंस की थ्योरी को क्या किया, मतलब अनसक्सेस करने में हेल्प कर दी। सो यहाँ पे हमारा ये टॉपिक कंप्लीट होता है।